मध्य प्रदेश सोयाबीन में नंबर वन है और यहाँ की लगभग हर मंडी में सोयाबीन का भाव MSP से नीचे चल रहा है। सोमवार को हफ़्ते के पहले कारोबारी दिन मंडियों में सोयाबीन का भाव तीन हजार इकहत्तर रुपये से लेकर चार हजार छह सौ नब्बे रुपये प्रति क्विंटल तक दर्ज किया गया। वहीं एग मार्क नेट का आंकड़ा बताता है कि मध्य प्रदेश में केवल दो ही मंडियाँ ऐसी हैं जहाँ पर सोयाबीन का दाम MSP से अधिक मिल रहा है। दरअसल मंडी दलोडा और सेलाना में किसानों को सोयाबीन का भाव MSP के ऊपर मिला है। वैसे देखा जाए तो इस बार सोयाबीन किसानों की कमाई गिर रही है। इसकी वजह है मार्केट में कम होती मांग। खबर है कि इस बार सोयाबीन की पेराई भी कम हो रही है, क्योंकि घरेलू बाजारों में इसकी मांग पहले से गिर गई है। पशुओं और मुर्गी आदि के दाने में भी सोयाबीन का इस्तेमाल बड़े पैमाने पर किया जाता था, लेकिन इस बार मांग में कमी देखी जा रही है। एक बड़ी वजह यह भी है कि सोयाबीन की पेराई गिरी है। उधर खाद्य बाजारों में भी पहले की तुलना में इसकी डिमांड पहले से घट चुकी है। सबसे खास वजह है कि इसका निर्यात में भी पहले से गिरावट आई है, क्योंकि विदेशी मार्केट में भी इसकी खेप कम निकल रही है। इन सभी वजहों को जोड़ दे तो किसानों को भारी घाटा लगता दिखाई दे रहा है। सोयाबीन पेराई में ढिलाई के बारे में soybean processor association of India यानी कि सोपा ने कहा है कि अक्टूबर में शुरू हुई सोयाबीन की पेराई फरवरी में आते आते पाँच फीसद से अधिक तक पिछड़ गई है। इस अवधि में बावन लाख पचास हजार टन सोयाबीन की पेराई हो सकी है, जबकि पिछले साल सेम इसी टाइम पीरियड में पचपन लाख पचास हजार टन सोयाबीन की पेराई हुई थी। इसके पीछे घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय दोनों वजहों को जिम्मेदार बताया जा रहा है। घरेलू वजह की बात करें तो अभी मार्केट में सोया मील से लेकर सोया खली और पशुओं मुर्गियों के दाने में इसकी खपत कम हो रही है। यहाँ तक कि फूड आइटम्स में भी इसकी मांग गिरी है। घरेलू स्तर पर एक और बड़ी वजह सोयाबीन तेल के दाम में गिरावट बताई जा रही है। जब इतने सारे फैक्टर एक साथ काम कर रहे हैं तो जाहिर है इसकी मांग घटेगी और मांग घटने का सबसे बुरा असर किसानों पर दिखेगा, जो इसे बेचकर कमाई कमाना चाहते हैं। वहीं सोयाबीन की पेराई घटने और तेल के दाम में गिरावट के पीछे एक बड़ी वजह तेल का आयात बढ़ना भी है। जब विदेशों से बड़ी मात्रा में तेल मंगाया जा रहा है तो देश में उसकी पेराई लागत गिर रही है। अगर यही आयात कम होता तो मांग पूरी करने के लिए इसकी पेराई बढ़ती, लेकिन अभी स्थिति ठीक विपरीत चल रही है। इन सभी बातों को जोड़ दे तो देश में सोयाबीन के उत्पादन में बड़ी कमी देखी जा रही है। एक रिपोर्ट के मुताबिक अक्टूबर से फरवरी के बीच सोयाबीन के उत्पादन में तकरीबन सात फीसद की गिरावट आई है।
इन सभी फैक्टर्स को देखें तो इसका सबसे खबर सबसे खराब असर, इन सभी फैक्टर्स को अगर जोड़कर देखें तो सबसे खराब असर किसानों पर पड़ रहा है। पिछले कई हफ्ते मांग में कमी और निर्यात में गिरावट से सोयाबीन का mandi bhav नीचे चल रहा है। किसान अच्छी कमाई की उम्मीद में फसल और अपनी उपज लेकर मंडी में पहुंच रहे हैं, लेकिन उन्हें वाजिब दाम नहीं मिल रहा। मंडियों का हाल देखें तो सोयाबीन का भाव न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी कि एमएससी MSP से भी नीचे चल रहा है। अभी सोयाबीन का MSP छियालीस सौ रुपये प्रति क्विंटल तय है, मगर किसानों को ये रेट भी नहीं मिल पा रहा। यह ट्रेंड पिछले कई हफ्तों से देखने को मिल रहा है। ऐसे में बाजार जानकारों का कहना है कि आगे आने वाले दिनों में फिलहाल सोयाबीन के यूं ही बने रहने की संभावना ज्यादा है। Bureau report, market times TV.